दशहरा के मौके पर उद्धव ठाकरे ने सामना के माध्यम से एक बार फिर से BJP और शिंदे गुट पर जोरदार हमला किया है। उद्धव ने लेख में महंगाई, अर्थव्यवस्था और शिंदे के वंदे मातरम वाले नियम पर कटाक्ष किया है। शिवसेना के मुखपत्र सामना के संपादकीय में ये लिखा है कि रुपए की कीमत मिट्टी में मिल गई है, महंगाई बढ़ रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है, किसान आत्महत्याएं कर रहे हैं और इसका समाधान क्या? तो इसके आगे हेलो बोलने की बजाय वंदे मातरम बोले। चीन लद्दाख ही नहीं अरुणाचल प्रदेश में भी घुस गया है, उसे सबक सिखाए तभी वंदे मातरम का सही मतलब निकल पाएगा। महाराष्ट्र को कमजोर करके वंदे मातरम की गर्जना कैसी? शिवसेना के सामना संपादकीय में लिखा गया है, BJP ने हिंदुत्ववादी महाराष्ट्र स्वाभिमानी संगठन को तोड़कर गद्दारों का साथ देकर महाराष्ट्र को कमजोर किया है। सामना में लिखा है, सेनापति बापट ने एक मराठी में मंत्र दिया था जिसका हिंदी में अर्थ है महाराष्ट्र गया तो समझो राष्ट्र गया, मराठियों के बिना राष्ट्र की गाड़ी नहीं चल सकती। इसमें थोड़ा बदलाव करके प्रबोधनकार ठाकरे ने कहा था कि महाराष्ट्र गया तो समझो राष्ट्र गया, Mumbai गई तो समझो महाराष्ट्र गया। आज BJP की कमलाबाई यही करना चाह रही है। सामना में लिखा है, शिवसेना के नए रण की शुरुआत आज shivaji park से हो रही है। महाराष्ट्र का भविष्य यहीं गढ़ा जाता रहा है। संयुक्त महाराष्ट्र का आंदोलन यहीं से शुरू हुआ था। शिवसेना के हर बिगुल को बाला साहेब ठाकरे ने यहीं से फूका था। कोई कुछ भी कर ले, महाराष्ट्र में शिवसेना का भगवा लहराता रहेगा। Mumbai पर शिवसेना का राज कायम है। तुम्हारी छाती पर बैठकर फिर Mumbai जीतेंगे। कमलाबाई की ऐसी हालत होगी कि अगली पीढ़ी को पता भी नहीं चलेगा कि BJP नाम की पार्टी महाराष्ट्र की जड़ों में कभी पनपी थी। उन्होंने आगे लिखा है कि शिवसेना तो तोड़े बिना Mumbai को निगला नहीं जा सकता, इसीलिए साजिश के तहत Mumbai महाराष्ट्र की घटनाएं तेजी से घट रही हैं। कमलाबाई की साजिश के साथ खोखे वालों का अधर्म शिवसैनिकों की निष्ठा के आगे नहीं टिकेगा। शिव तीर्थ की रणभूमि पर धर्म है, इसीलिए जय निश्चित है। सामना में पीएम नरेंद्र मोदी पर हमले करते हुए कहा गया है कि गुजरात में चुनाव है, इसलिए उन्हें गुजरात के अलावा कुछ नहीं दिख रहा है। महाराष्ट्र से वेदांता ड्रग्स पार्क लेकर कई परियोजनाएं गुजरात ले जाई गईं। महाराष्ट्र के युवाओं का 5 लाख रोजगार डूब गया। पीएम मोदी गुजरात के चुनाव में फंसे हैं। वे बयान दे रहे हैं गुजरात को बदनाम करने और इस राज्य में आ रहे निवेश रोकने की साजिश कुछ लोगों ने रची है। ऐसा बयान हमारे प्रधानमंत्री करे, इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या होगा। उन्हें ये नहीं भूलना चाहिए कि वे पूरे देश के प्रधानमंत्री हैं। गुजरात के शाह Mumbai को कब्जा करने की भाषा बोलते हैं। शिवसेना ने कहा है कि पीएफआई जैसी संस्थाओं को उखाड़ फेंकना ही चाहिए, लेकिन उससे बड़ा आतंकवाद कश्मीर का है, उसका क्या? वहां तो हालात जस की तस बनी हुई है और उससे भी गंभीर आतंकवाद ईडी, सीबीआई जैसी संस्थाओं का है। इसके इस्तेमाल से राजनीतिक विरोधियों को खत्म किया जा रहा है। इससे लोकतंत्र का भविष्य खतरे में है। Video desk, Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।